मैं शिव सर एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel gain knowledge technical में। फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से संबंधित है। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। जैसा कि आप थंबनेल में देखिएगा कि आप जो है बैंक में किस तरह से अपने खाते ओपन करवा सकते हैं, बैंक में खाते खुलवाने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, बैंक में हम कितने प्रकार के खाते खुलवा सकते हैं, तो ये सारे जो थंबनेल में लिखे हैं उसी को मैं जो है बताने जा रहा हूँ। आज का यही टॉपिक है, इसी टॉपिक पे मैं बात करूँगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आते हैं अपने टॉपिक पे। और अपने टॉपिक पे आने से पहले एक बार फिर से आप लोगों से आग्रह करता हूं कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरह के ज्ञान भरे जो है मैं इस ज्ञान भरे नॉलेज पर इस तरह के जो है वीडियो लेकर के आता रहता हूं। साथ ही साथ जो है मैं आपको ये एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से भी संबंधित है, जो विद्यार्थी आईटीआई के हैं उनके लिए भी बहुत ही जो है आपको इंटरेस्टिंग टॉपिक, क्योंकि इस पर आधारित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आते हैं अपने टॉपिक पे। और अपने टॉपिक पे आने से पहले मैंने आपको बताया कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें। और सब्सक्राइब करते समय आपको ध्यान देना है कि सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है उसको प्रेस कर लीजिए, वहाँ पे नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिए, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ वो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए आप आते हैं अपने टॉपिक पे बिना समय गवाए। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से संबंधित है। कहा है कि how many types of account open in bank, हम बैंक में कितने तरह के खाते खुलवा सकते हैं। तो देखिए, बैंक में जो आपका अकाउंट ओपन होता है वो इतने तरह के होते हैं जो मैंने लिख दिया है। पहला है हमारा सेविंग अकाउंट, जिसको हम एसबी अकाउंट भी कहते हैं। ये मेजर माइनर दोनों के लिए खुलता है। मेजर माइनर का अर्थ हो गया कि जिनका एज 18 वर्ष से नीचे है वो माइनर हो गया, और जितना जिनका एज 18 वर्ष हो चुका है या 18 वर्ष से अधिक है वो मेजर अकाउंट खुलवाते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि मान लीजिए जो विद्यार्थी पढ़ते हैं, इन जो स्कॉलरशिप लेते हैं 1 से 10 तक या 10 से बिलो, तो वो हमारा जो आते हैं वो उनका जो अकाउंट ओपन होता है वो हमारा माइनर अकाउंट ओपन होता है। माइनर अकाउंट ओपन कराते समय आपको ध्यान देना कि साथ ही साथ आपका आ, आ, फोटो, आपका जो आइडेंटिटी कार्ड है, जैसे आधार कार्ड, आपके आधार के कार्ड के साथ आपके गार्जियन का भी आधार कार्ड साथ में इंक्लूड होता है। और जब आप 18 वर्ष पूरा कर लेते हैं तो वो अकाउंट फिर से आप जो है पैन आधार अर्थात केवाईसी जो है दे करके आप जो है उसको मेजर अकाउंट में बदल सकते हैं। केवाईसी जैसा शब्द होता है, केवाईसी का अर्थ है नो योर कस्टमर, अपने जो है ग्राहक को पहचाने या जाने। अब है कि इसमें जो ये जो अकाउंट ओपन होता है इसमें इंटरेस्ट ऐड होता है। जितने भी पैसे आप रखते हैं उस पर बैंक जो है अपने समय के अनुसार जो जो निर्धारित करती है उसके अनुसार उस पर इंटरेस्ट देती है। अब है कि इस अकाउंट को ओपन करने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, तो जनरली जो डॉक्यूमेंट यूज होते हैं वो आपका पैन और आधार हो गया। ये दो डॉक्यूमेंट नेसेसरी हैं अकाउंट जो है अकाउंट ओपन कराने के लिए। कभी-कभी क्या होता है कि आपका पास अगर पैन नहीं है तो विदाउट पैन भी फॉर्म 16 का फॉर्म भर करके आप जो है अकाउंट अपना ओपन करा सकते हैं। अब जो सेकंड हम जानते हैं वह करंट अकाउंट होता है। करंट अकाउंट को जिसको हम सीसी के नाम से जानते हैं, करंट अकाउंट जो है बिजनेस पर्पस के लिए ओपन होता है। अर्थात कहने का मतलब है कि जो व्यक्ति बिजनेस करते हो, कोई व्यवसाय करते हो, या फिर उनका जो है डेली का लेन देन या वीकली लेन देन या दो दिन तीन दिन चार दिन बाद जो है लेन देन लाखों के पार होता है, तो उनके लिए जो है आपको सीसी करंट अकाउंट खुलवाना पड़ता है। इसमें क्या होता है, अब सेविंग अकाउंट और करंट अकाउंट में अंतर क्या होता है, तो सेविंग अकाउंट में आपका इंटरेस्ट ऐड होता है जितना आप पैसा रखते हैं, लेकिन ये इसमें सीसी अकाउंट होता है, इसमें जो है आपका इंटरेस्ट ऐड नहीं होता है, बशर्ते आपको बैंक को जो है मेंटेनेंस चार्ज के रूप में देना पड़ता है। उसके बाद हमारा तीसरा जो आता है वो होता है रेकरिंग अकाउंट, जिसको हम आरडी के नाम से जानते हैं। रेकरिंग का मतलब होता है कि कुछ कुछ पैसा मंथली हम जो है आ, एक फिक्स डेट पे आपको बैंक के साथ जो है एक फिक्स डेट पे आप जो है ये करते हैं कि मान लीजिए कि हर एक महीना 10 तारीख को या 2 तारीख को या 20 तारीख को, जब भी हो आपके सुविधा के अनुसार, तो हम थोड़ा-थोड़ा पैसा जमा करके बड़ी पूंजी बना सकते हैं। <coughs> जो हमारा रेकरिंग अकाउंट होता है ये स्मॉल सेविंग के नाम से भी जाना जाता है, छोटी बचत। छोटी बचत में क्या होता है, कोई 100 रुपया, कोई 200, कोई 500, हज़ार, यहाँ तक कि आप अगर बैंक से इधर जाते हैं, जैसे आप पोस्ट ऑफिस में अगर आरडी अकाउंट खुलवाते हैं तो वहाँ पे आप 10 रुपये से भी आप आरडी अकाउंट खुलवा सकते हैं, आप 10 रुपये महीने भी जमा कर सकते हैं। तो ये इसका बहुत ही अच्छा फ़ायदा है। जो कम पूंजी, कम जो है छोटी-छोटी पूंजी से बड़ी पूंजी बनाना चाहते हो तो वो क्या करें कि भाई सबसे पहले रेकरिंग अकाउंट में जो है ना आरडी में इन्वेस्ट करें। जब वो आरडी मैच्योर हो जाए तब उस जो है जो बड़ी पूंजी बन जाए तो उसको आप जो अगला आता है फिक्स अकाउंट, जिसको हम एफडी के नाम से जानते हैं, आप फिक्स डिपॉजिट में उस जो है अमाउंट को कन्वर्ट करके आप बढ़िया से बढ़िया पूंजी बना सकते हैं।
अब जो फिक्स्ड अकाउंट, इसको फिक्स्ड इनकम, ये फिक्स्ड जो आरडी हम खुलाते हैं, जो हम फिक्स डिपॉजिट कराते हैं, वो फिक्स्ड इनकम के लिए कराते हैं। इस पे आपको ध्यान देना ये है कि देखिए, आप अगर पाँच साल से नीचे के लिए कराते हैं, पाँच साल से अगर नीचे कराते हैं अवधि के लिए, तो आपको क्या होता है, इस पर टीडीएस कटता है। टोटल जो है आपका टैक्स डिडक्शन होता है कितना आपका, किस पर, तो आपका कैपिटल पर नहीं, जो आप पर, जो आपको इंटरेस्ट मिलता है उस पर। लेकिन ये भी जो है आपको जो है निर्भर करता है कि अगर मान लीजिए कि सालाना आपका जो है दस हज़ार से कम अगर इंटरेस्ट इनकम हो रहा है तो वहाँ पे आपका टीडीएस नहीं कटेगा। वहाँ पे आपको जो जा करके फॉर्म फिफ्टीन जी भर करे आपको जमा करना पड़ेगा। तो फॉर्म फिफ्टीन जी जब भर करके बैंक में अपने जमा करते हैं, आजकल ऑनलाइन का जो भी है, ऑनलाइन भी आप फिफ्टीन जी फॉर्म भर सकते हैं, तो आपको क्या होता है कि आपका टीडीएस नहीं कटता है। अब जो अगला आता है वो आता है मंथली इंटरेस्ट स्कीम, जिसको हम एमआईएस के नाम से जानते हैं। एमआईएस के नाम से ये सीनियर सिटीजन के लिए होता है। मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है जीवन भर नौकरी किए, उसके बाद रिटायरमेंट जो मिलता है उनको, अब उन वो आगे कमा नहीं सकते हैं, उसी पैसे पे वो जो पैसा मिले, जो उनका जमा पूंजी है, उस पूंजी को वो क्या करते हैं कि एमआईएस में डाल देते हैं। एमआईएस में मतलब कि मंथली जो है इंटरेस्ट सिस्टम होता क्या है कि महीने में उनको जो है जो इंटरेस्ट होता है वो उनके अकाउंट में दे दिया जाता है, वो अपना इंटरेस्ट निकाल करके अपने खर्चा चला सकते हैं। तो उनके लिए जो अकाउंट होता है वो एमआईएस अकाउंट होता है। ये भी आपको पाँच साल के लिए अगर आप करते हैं तो बहुत ही बढ़िया है, पाँच साल से ऊपर के लिए करते हैं तो भी कम से कम मिनिमम आपको पाँच साल के लिए इसमें करना होता है एमआईएस। उसके बाद जो आता है नेक्स्ट वो है पब्लिक प्रोविडेंट फंड, जिसको हम पीपीएफ के नाम से जानते हैं। तो पब्लिक प्रोविडेंट फंड में क्या होता है कि ये बहुत ही जो है सुनहरा अवसर वैसे के लिए होता है जो यंग जनरेशन है, जिनका एज मान लीजिए कि अठारह साल बीस साल हुआ है, उनके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है पीपीएफ में। पीपीएफ में अपना अकाउंट खुला करके वो जो है एक बड़ी पूंजी का निर्माण कर सकते हैं। साथ ही साथ जो है अपने बुढ़ापे का भी, अगर वो चाहते हैं कि बुढ़ापा उनका जो है बहुत ही अच्छा से गुजरे, कष्टदायी ना हो, उनको जो है इनकम पैसे की जो है किल्लत ना झेलना पड़े, तो उनके लिए बहुत ही बढ़िया ये है जो मैं आपको बता रहा हूँ पीपीएफ, इसको हम बोलते हैं पब्लिक प्रोविडेंट फंड। ये अकाउंट खुलता है आपको पंद्रह साल के लिए। जैसा मैंने दिखाया कि यंग के लिए है फॉर फिफ्टीन ईयर्स, इसको आप पाँच पाँच साल पे एक्सटेंड भी कर सकते हैं। अगर मान लिया आपको पैसे की ज़रूरत नहीं है तो आप जो है इसको पाँच पाँच साल के लिए एक्सटेंड करके जो है बढ़वा सकते हैं।
पीपीएफ का एक और बहुत बड़ा जो फ़ायदा है, फ़ायदा क्या है कि पीपीएफ पर जो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है वो कंपाउंड इंटरेस्ट मिलता है, कहने मतलब चक्रवृद्धि ब्याज मिलता है। आप जो भी पैसे जमा करते हैं साथ ही साथ उस पैसे पर जो इंटरेस्ट मिलता है वो इंटरेस्ट भी अगले साल के लिए आपका कैपिटल बन जाता है, पूंजी बन जाता है और फिर उस पर इंटरेस्ट मिलता है। तो इस तरह के जो इंटरेस्ट मिलते हैं इसको हम जो है आपको कंपाउंड इंटरेस्ट कहते हैं। तो बहुत बड़ा फ़ायदा है आपका पीपीएफ का। उसके बाद सबसे नीचे जो आपका आता है सुकन्या समृद्धि अकाउंट, जिसको हम एसएस अकाउंट कहते हैं, ये जो है प्रधानमंत्री आपको नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है इसको लाया गया इस योजना को, एसएस सुकन्या समृद्धि योजना को। इस योजना में क्या है कि आप जीरो वर्ष से ग्यारह वर्ष तक के अपने बच्चे का, सिर्फ बच्ची का, बच्चे का नहीं, लड़के का नहीं, ओनली सिर्फ जो है चाइल्ड डॉटर, मतलब आप अपनी बेटी का जो है इसमें अकाउंट ओपन करा सकते हैं। ये इसमें क्या होता है, ये जो अकाउंट ओपन होता है ये 18 साल के लिए होता है। 18 साल में आप क्या कहें 50% जो है आप अपना पैसा इसमें निकाल सकते हैं। अगर जो है मान लीजिए कि आप जो है 18 साल से पहले आप चाहिएगा कि पैसा को हम विड्रॉल करें, तो फिर इसमें विड्रॉल की जो है आपका कोई ऑप्शन नहीं है। कम से कम आपको 18 साल रखना होगा। 18 साल में आप 50% निकालेंगे और जब आपके जो है बच्ची का आई, जब आपकी लड़की का जो आई वो 21 साल हो जाएगी तो उस समय आप 100% जो है निकालने के हकदार होंगे। ये जो है आपकी आ, जो है जो आपकी बच्ची जो लड़की होगी, जो पुत्री होगी, वो निकाल सकती है। अगर वो चाहे कि और हम इसको चलाना चाहे तो वो चला सकती है, लेकिन इस पर कोई जो है रिस्ट्रिक्शन नहीं रहेगा कि आपको चलाना ही है। 21 साल में ये आपका कम्प्लीटली मैच्योर हो जाता है। अब जानते हैं इसमें से कुछ जो है सावधानियां, कुछ आपको सावधानी जो है आपको इन्वेस्ट करने से पहले कुछ सावधानी भी बरतनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप सावधानी नहीं बरतते हैं तो क्या होगा कि पेनाल्टी का भी जो है प्रावधान रखा गया है। जैसा कि आप पीपीएफ अकाउंट को देख रहे हैं, पीपीएफ अकाउंट में क्या है कि अगर आप मान लीजिए कि साल में जो मिनिमम बैलेंस रखा गया है कम से कम आपको सौ रुपये या पाँच सौ रुपये, कम से कम सौ रुपये आपका उसमें जमा होना ज़रूरी है। अगर आप नहीं करते हैं तो कम पेनाल्टी के रूप में पचास रुपये फाइन रखा गया है। अब इसी तरह का अगर आप पोस्ट ऑफिस में कराते हैं तो वहाँ पे पेनाल्टी आपको पचास रुपये रखा गया कि अगर आप जो है जमा नहीं करते हैं तो कम से कम पचास रुपये भी आपको पोस्ट ऑफिस में साल में एक बार जमा ज़रूर कर देनी है।
दूसरा जो है पीपीएफ में एक सिस्टम ये भी है, ये बहुत ही जो है बारीकी से आपको समझनी है कि पीपीएफ में मान लीजिए कि आपको मतलब कितना टर्म में हम पैसा जमा कर सकते हैं। <coughs> तो देखिए पीपीएफ में आप 12 मतलब 12 महीने में 12 बार मतलब एक साल में आप 12 बार से ज़्यादा उसमें पैसे नहीं डाल सकते हैं। ऐसा मान लीजिए कि अगर आप किए मान लीजिए कि महीने में दो बार डाल दिए तो जब अगर आप दो बार डाल देते हैं तो क्या है कि अगर इस हिसाब से आपका और बाकी महीने आप मान लीजिए एक एक करके डाला तो क्या होगा कि आपको एक महीने का वो नहीं कटेगा और साथ ही साथ आपको पेनाल्टी जो है बहुत करीब करीब जो है चार पाँच सौ रुपये पेनाल्टी भी आपको भरना पड़ सकता है। इसलिए आपको सावधानी रखनी है कि आप सोच समझ के इन्वेस्ट कीजिए कि हमको 12 महीने, आप चाहें तो महीने में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, मतलब 12 बार का आपका ऑप्शन है कि 12 बार तक आप जितना चाहें। <coughs> अब इसमें अमाउंट का जो रखा गया है कि आप मतलब सौ रुपये से ले करके मैक्सिमम डेढ़ लाख तक, आपका डेढ़ लाख का इसमें है कि आप साल में डेढ़ लाख तक आप अपने पीपीएफ अकाउंट में पैसा जमा करके और साथ ही साथ आप जो है सेक्शन एटी सी के तहत आप टीडीएस रिटर्न मतलब आप जो है इनकम टैक्स से भी बच सकते हैं। वहाँ पे आप इनकम टैक्स का रिबेट भी ले सकते हैं कि आपने इसमें जमा किया है। ये आपको इसमें सुकन्या समृद्धि में भी है, सुकन्या समृद्धि में भी इसी का इसी तरह का सिस्टम है कि इसमें भी पेनाल्टी का आपको प्रावधान है। अगर आप मान लीजिए कि अकाउंट ओपन करा लिया और साल में कुछ भी पैसा नहीं जमा करते हैं तो वहाँ पे पचास रुपये आपका जो है पेनाल्टी ईयरली कटेगा, जो आपके अकाउंट में जमा पूंजी रहेंगे उससे काट लिए जाएंगे। तो आपको यहाँ पे सावधानी बरतनी है। ये दोनों अकाउंट में आपका मंथली, ये आपका पीपीएफ अकाउंट और आपको एसएस जो है सुकन्या समृद्धि अकाउंट में। अब जान लेते हैं कि जैसे सेविंग अकाउंट, तो सेविंग अकाउंट में आपको क्या सावधानी बरतनी है। तो देखिए सेविंग अकाउंट में आपको ये सावधानी बरतनी है कि सेविंग अकाउंट को आप सीसी अकाउंट की तरह नहीं चला सकते हैं। कहने का मतलब कि हम इससे बिजनेस नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे होते हैं कि मान लीजिए बहुत ज़्यादा पैसा मंगा रहे हैं और बिजनेस का भी पैसा उससे मंगा रहे हैं, तो क्या है कि बैंक आप पर जो है पेनाल्टी लगा सकती है। आपका जो है अकाउंट जो है उस पर संदेह रहेगा और फिर बैंक आप पर पेनाल्टी लगाकर चार्ज कर सकती है कि भैया आप इस तरह का नहीं कर सकते हैं। अगर आपको बिजनेस करना है तो आप जो है सीसी अकाउंट खुलवाइए, क्योंकि सेविंग अकाउंट का मतलब ही होता है कि खा पी करके जो आपका बचत होता है वही आप जमा कीजिए, जिसे हम हिंदी में बचत खाता कहते हैं। बहुत सारे लोग क्या है कि समझ लेते हैं कि बचत खाता और बचत खाता को चालू खाता कह देते हैं। चालू खाता आपका सीसी होता है जो करंट अकाउंट के नाम से जाना जाता है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आज मैंने आपको जो बताया ये आपके लिए बहुत ही उपयोगी और जो है जान उपयोगी और लाभकारी जानकारी होगी। तो आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप जो है इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट करने के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए और।
आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thanks for watching.